असलाम अलेकुम फ्रेंड्स आज मैं आप सबसे शेयर करने वाली हूँ पीजा की रेस्पी बहुत जादा चीजी पीजा हम लोग आज बनाने वाले हैं और बहुत जादा टेस्टी और बहुत कम टाइम में यह रेस्पी बनने वाली तो चलिए इस रेस्पी को बनाना शुरू करते हैं इस रेस्पी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहां पे लेना है तो आपको जितना लेना हो टुमैटो केचप उतना आप टुमैटो केचप ले सकते हैं और फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा कुटी हुई लाल मिर्च आपने तीखी कि अकॉर्डिंग आप यहा कर सकते हैं और इसको साइड में रखा भी यहां पे मैं लूँगी ब्रेड तो चार ब्रेड लूँगी इसको इस तरह से मैं रखूंगी और फिर कोई भी गोल बर्तन लेकि इसको गोल शेप में कट कर लूँगी तो यहां पे मैं केक्टीन का इस्तिमाल करें क्योंकि यह आप इसको रग दें यह सूख जाए तो इसका ब्रेट करम भी बना सकते हैं और यह देखे इसको मैंने कर लिया है अभी क्या करना है हम लेंगे एक पैन तो यहाँ पे पैन अभी थंड़ा है तो यह बटर जो है इसको मैंने फ्रिज से निकाला यह नहीं है इसलिए पैन को हलका सा गरम करुगी ताकि अटर जो है इसको मैल्ट होने लगो जैसे पैन गरम होगा बटर मैल्ट होना शुरूं से reuse गहाँ मै फ्लेमको बंद कर दूँली तो अभी मैंने तो अच्छे से अचछे मैं स्प्रेट कर यह जो ब्रेट पीसे से को हमें इस चारो ब्रेड पर मैंने टोमैटो केचप अच्छे से लगा लिया है और अब मैं इस पर डालने वाली हूँ यह चीज तो यह मैं मार्किट से लाई थी और अल्रेडी इस तरह से कटा हुआ था आप मौजरला चीज को कद्दू कस करके इस तरह से यूज कर सकते हैं तो अच्छ और शिम्ला मिर्श को कट किया था वो सारा हम इस पर स्प्रेड कर देंगे अच्छी तरीके से तो मैंने यहां पर सारे वेजटेबल्स को मतलब शिम्ला मिर्श तमाटर और प्यास को रखने के बाद इस पर थोड़ा सा मैं नमक स्प्रिंकल कर रही हूँ ताक कि जो वेजटेबल्स हमने यूज किया है उस पर थोड़ा सा नमक आ जाए नमकीन हो जाए उसके बाद हम इस इसे दोनों चीज इस प्रिंकल करना है और यह हमारा रेस्पी अब आल्मोस्ट बन के तयार है अब इसमें हमें कुछ भी डालना नहीं है अब इसको डारेक्ट हमें बेक करना है तो अब मैं इसे धाकूंगी तो इसको मैंने कवर कर दिया है और फ्लेम पर रख दिया है चीज बहुत ही अच्छे तरीके से मेल्ट हो गया कितना जादा चीजी है हमारा पीजा बना हुआ है बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में आप इसको एक बार ट्राय ज़रूर करिएगा और इसी तरीके से आप इसमें और वेजेटेबल्स डाल सकते हैं और अपने बच्च झाल